नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities. मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट Gyaneshwar हैं। इनसे विस्तार से बात करेंगे क्योंकि मुद्दा कुछ और है। आज सुबह से आप ये कह रहे हैं कि कई प्रदेशों में तूफान है, लेकिन बदनाम सिर्फ बिहार है। क्या मायने है और क्या अर्थ है इसका?
देखिए सौरभ, हम बार बार कहते हैं बिहार को बदनाम किया जाता है और बिहार को निशाने पर इसलिए रखा जाता है ताकि बिहार की छवि कभी सुधरे नहीं।
जी। जी।
देखिए क्या क्या हुआ कल पूरे देश में आपको पता है। उत्तर प्रदेश में क्या हो गया। उत्तर प्रदेश में गुंडे को गुंडे ने मार डाला।
गुंडे को गुंडे ने मार डाला।
देखिए, Atiq Ahmad भी गुंडा, Atiq Ahmad भी अपराधी, सजा कोर्ट ने नहीं दी, पुलिस कस्टडी में गुंडों ने दे दी।
जी। जी।
ठीक है।
जी।
देखिए, यह बवैला तो कल रात से हुआ और जब हमने इस पर चर्चा शुरू की तो कई लोगों ने कहा कि आप बिहार के मोतिहारी में जहरीली शराब के कारण जो मौत हुई है उस पर आप नहीं बोल रहे हैं। देखिए, जहरीली शराब से मौत दुखदाई है, इसमें कहीं कोई शक नहीं।
जी।
मैं भी यह मानता हूं कि बिहार में शराबबंदी सफल नहीं है। बिहार में शराबबंदी फेल हो चुकी है। वे लोग ही नहीं पी रहे हैं जिन्हें नहीं पीना है या जो शर्म लिहाज रख रहे हैं।
जी।
लेकिन यह सच है कि जो लोग पी रहे हैं वे डर के साथ पी रहे हैं। इस कारण आपको घरेलू हिंसा, सड़क दुर्घटना में कमी दिखाई पड़ती है। देखिए, जहरीली शराब का जहां तक मसला है, इस बात को सौरभ समझना होगा कि यदि आप अपने मस्तिष्क में, अपने माथे में गोली खुद मार लेंगे तो मौत तो आप खुद लिख रहे हैं ना।
जी।
जब शराब बंद है और जो शराब आपको मिली है इस शराबबंदी में, उसके प्रति आप निश्चिंत नहीं है, जहरीली शराब पी रहे हैं, जहर पी रहे हैं तो मरेंगे ही।
जी।
ठीक है, तो इसके मसले में तो हमें स्वयं सजग होना होगा।
जी।
चूहे मारने की दवा आदमी पी ले तो फिर क्या होगा। तो देखिए, मैं क्यों कह रहा था बिहार बदनाम है। कल आपने देखा कि प्रयागराज में Atiq Ahmad और उसके भाई अशरफ अहमद की हत्या पुलिस कस्टडी में गुंडों ने कर दी और हत्या करने के बाद जय श्री राम का नारा लगाया, आसानी से सरेंडर कर दिया।
जी। जी। जी।
और वैसे अपराधियों ने कर दी जिसकी कोई अदावत Atiq Ahmad के साथ नहीं थी, बस दिखाना था, हा?
नहीं थी, दिखाना था। जी।
और ये कहकर कि हमें मारना था, मारकर मर भी जाते तो अच्छा लगता, भगवान के नाम शहीद हो जाते।
जी।
तो देखिए, यह परंपरा।
फिर भी बिहार बदनाम है। देखिए, मैं बार बार कहता हूँ यूपी की तरह बिहार में ऑर्गेनाइज क्राइम उतना नहीं है।
नहीं।
देखिए, यह सही है कि अभी दो दिनों पहले, तीन दिनों पहले छपरा जिले में एक बैंक डकैती हुई जिसमें दो पुलिस वाले भी मारे गए। ठीक है, तो पुलिस के लिए चैलेंज है और पुलिस को यह दिखाना होगा कि हाँ, हम अपराधियों को पकड़ सकते हैं।
जी।
लेकिन अतीक अहमद जिस आरोप में वे इन दिनों प्रयागराज में इस अदालत से उस अदालत में चल रहे थे, वह याद कीजिए उमेश पाल की हत्या फरवरी माह में ही हुई थी इसी राजपाट में।
जी।
उमेश पाल कभी राजू पाल की हुई हत्या, कोई 18 साल पहले हुई हत्या के गवाह थे, बाद में अतीक अहमद के करीब भी आ गए थे।
जी। जी।
देखिए, मीडिया रिपोर्ट्स यह कहते हैं पाँच करोड़ में डील फाइनल भी हो गई थी, पाँच करोड़ में, लेकिन पैसे के बाद बात बिगड़ गई थी और बाहर से मुकर रहे थे, फिर जमीन पर नजर जा रही थी, तो ये सारी चीजें आ रही थी।
पाँच करोड़ में। जी।
तो देखिए वहाँ ये हुआ। अब उत्तर प्रदेश के बारे में तो नहीं कहा जाएगा, वहाँ फिर भी कहा जा रहा है कानून का राज है।
जी।
अब आप देखिए दिल्ली में कल क्या हुआ। दिल्ली में तो नीतीश कुमार की पुलिस नहीं है, दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की पुलिस नहीं है।
नहीं।
दिल्ली के द्वारिका में कल BJP के नेता सुरेंद्र मटियाला की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है।
वो भी ऑफिस में घुस करके।
द्वारका में ऑफिस में घुसकर हत्या कर दी जाती है।
जी। जी।
और देखिए, हत्या की जिम्मेदारी भी कोई ग्रहण करता है। बिहार में हत्या करने के बाद जिम्मेदारी ग्रहण करने वाला कोई अपराधी गिरोह नहीं है। इतनी ताकत किसी अपराधी गिरोह में नहीं है कि हत्या करने के बाद वह मीडिया संस्थानों में या किसी अन्य माध्यम से यह कबूलनामा करे कि हाँ हमने हत्या की है। इतना दम तो, इसलिए मैं कहता हूँ बिहार में जो अपराधी हैं वो चिल्लर और लफुआ टाइप के अपराधी हैं। तो देखिए, गैंगस्टर कपिल सांगवान है, उसने जिम्मेवारी कबूल की। तो अब क्या कहिएगा दिल्ली में जहाँ केंद्र की पुलिस है, केंद्र की पुलिस है।
केंद्र की पुलिस है। जी।
आप देखिए, देश के सबसे सुरक्षित जेल तिहाड़ में, तिहाड़ के सेल नंबर थ्री में अभी 48 घंटे पहले दिल्ली के गैंगस्टर प्रिंस तेवतिया की हत्या कर दी जाती है।
तिहाड़ के अंदर।
तिहाड़ के अंदर, तिहाड़ जेल के अंदर गैंगवार होता है और चाकुओं से प्रिंस तेवतिया को गोद दिया जाता है।
जी।
इसे क्या कहिएगा? हाँ? हाँ? और ये प्रिंस तेवतिया कौन था? कहाँ गई तिहाड़ जेल की सुरक्षा? कहाँ से तिहाड़ जेल में इतने चाकू आ गए? हाँ? हाँ? कि हत्या हो जाती है। लेकिन बदनाम बिहार होगा। एक छोटी सी घटना के बाद कह दिया जाएगा बिहार में तो कुछ है ही नहीं। है? तो जंगल राज बता दिया जाएगा, क्योंकि बिहार के प्रति जो छवि है वह और खराब हो जाए।
जंगल राज बता दिया जाएगा। जी। जी। जी।
अब ये प्रिंस तेवतिया कौन है तिहाड़ जेल के भीतर जो मारा गया? यह लॉरेंस बिश्नोई का चेला चपाटी है जो मार दिया गया, चेला चपाटी था।
जी। जी।
अब लॉरेंस बिश्नोई कौन है, इस बात को भी समझिए। बिहार बदनाम है, लेकिन लॉरेंस बिश्नोई देश के किसी जेल में बंद है। और यह लॉरेंस बिश्नोई एक ऐसा अपराधी है, पंजाब में हुई हत्या, बड़ी हत्या में नाम आया, कि लॉरेंस बिश्नोई जेल के भीतर से वीडियो इंटरव्यू देता है देश के एक बड़े चैनल को।
जी। जी।
वीडियो इंटरव्यू देता है देश के एक बड़े चैनल को।
हम मान लेते हैं बिहार के जिलों में अराजकता है, बिहार के जिलों में कोई अव्यवस्था नहीं है, लेकिन है कोई अपराधी, है कोई माई का लाल जो जेल के भीतर से वीडियो कॉल और वीडियो इंटरव्यू दे मीडिया चैनल को? मुझे पता है कि जेल के भीतर मोबाइल फोन्स हैं, लेकिन चुपके चुपके हैं, ठीक है ना, चुपके चुपके हैं, ठीक है ना, लेकिन किसी अपराधी की हिमाकत नहीं है बिहार में कि वह वीडियो इंटरव्यू दे।
चुपके चुपके है,
और वीडियो इंटरव्यू देकर कहता क्या है कि सलमान खान देश के बॉलीवुड का सुपरस्टार, उसकी हत्या की तारीख हमने मुकर्रर कर दी है,
फिर भी बिहार बदनाम है।
फिर भी बिहार बदनाम है, हा? और क्या होता है, जेल में बंद एक गैंगस्टर Lawrence Bishnoi video interview कर कर देकर देश के एक बड़े मीडिया चैनल पर चलता है।
जी।
और सलमान खान को क्या करना पड़ता है, सरकार को क्या करना पड़ता है, सरकार को सलमान खान की सुरक्षा बढ़ानी होती है।
जी।
सलमान खान को अपने लिए बुलेट प्रूफ गाड़ी खरीदनी पड़ती है, एक नहीं दो दो, कई कई करोड़ रुपए की, एक निशान कंपनी की, एक दूसरी कंपनी की, उसे इंपोर्ट कर मंगाया जाता है, हा? और उसमें इस तरीके से कई लेयर्स तैयार किए जाते हैं ताकि अनेक बोर की गोलियां होती हैं और जो लेयर्स होते हैं बुलेट प्रूफ गाड़ियों में वह अलग-अलग बोर की गोलियों के सुरक्षा कवच के हिसाब से बनाए जाते हैं।
जी।
तो फिर भी बिहार बदनाम, हाँ? आप कह देंगे बिहार में ही सब कुछ है। अरे भाई, हम तो फिर भी कह रहे हैं, कल भी आपको हमने कहा था कि बिहार में कोई अतीक अहमद नहीं है, उस दर्जे का कोई गैंगस्टर नहीं है, बिहार में कोई उमेश पाल जैसा भी गैंगस्टर नहीं था, बिहार में कोई मुख्तार अंसारी नहीं है, बिहार में कोई मुन्ना बजरंगी नहीं है, बिहार में कोई ब्रजेश सिंह नहीं है। जितने थे ना वे भी अपने को आज की तारीख में हाथ जोड़ते हुए फिरते हैं, क्योंकि धारा तीन सौ तिरपन का ही डर लगता है, सरकारी काम में बारह चले जाएंगे जेल में।
डर लगता है। जी।
एक नेताजी को आपने देखा होगा ना, तीन सौ तिरपन में छः महीना जेल काट लिए।
जी। जी जी।
तो बिहार को बदनाम करना आसान है, लेकिन जब आप डाटा पर बात करेंगे, देखिए हम लोग बिहार के लोग हैं, इसलिए जब बिहार में ही सब कुछ यह कहा जाता है ना तो दुख पहुंचता है।
जी। दुख पहुंचता है। चर्चा शोर सभी जगह है, लेकिन बिहार में ही सिर्फ लोगों की नज़र आती है। अगर अभी तक live cities को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Facebook पे भी लाइक कीजिएगा और Twitter पे भी हमें फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।